नमस्ते दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel POOJA GHAR SANSAR में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में बहुत ही इंफॉर्मेटिव टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाली हूँ कि वो कौन सा दिन होता है पीरियड के बाद का जो फटाफट से प्रेग्नेंट होने के लिए इंपॉर्टेंट डे होता है और इस दिन आपका अनप्रोटेक्टिव रिलेशन रखने से प्रेगनेंसी conceive हो जाती है, आप प्रेग्नेंट हो जाती हैं। महिलाओं के लिए ये जानना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो काफ़ी बार से ट्राई कर रही हैं और बहुत दिनों से प्रेग्नेंट नहीं हो पा रही हैं, तो उनके लिए ये वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव है। पीरियड के जस्ट बाद आपको कब ट्राई करना है ताकि आप प्रेग्नेंट हो जाए जल्द से जल्द, तो ये वीडियो जरूर लास्ट तक देखिएगा, बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो है। जो पहली बार चैनल पर आए हो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को प्रेस करिएगा ताकि आपको डेली आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। आइए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, पीरियड के बाद वो कौन सा दिन होता है जिस दिन महिला प्रेग्नेंट हो जाती है? तो सबसे सिंपल भाषा में आपको मैं ये बताती हूँ कि महिला का जो भी पीरियड का साइकिल है, मान लीजिए आपका 30 दिन का है, 28 दिन का है, 35 दिन का है या 20 दिन का है, जो भी आपकी नेक्स्ट आने वाली डेट है पीरियड, उससे 12 या 14 दिन आप माइनस कर दीजिए और जो भी दिन आता है वो आपका सबसे अच्छा समय होता है प्रेगनेंसी रुकने के लिए, यानी प्रेग्नेंट बनने के लिए। तो जब भी आपका जो भी मान लीजिए 1 तारीख को पीरियड आया है तो आप नेक्स्ट जो 1 तारीख है उसमें से 12 दिन घटा दीजिए या फिर 14 दिन घटा दीजिए और इसी एक सप्ताह के अंदर आपको अनप्रोटेक्टिव रिलेशन रखने से बहुत हाईली चांसेस होते हैं कि प्रेगनेंसी रुक जाती है। अब काफ़ी बार ये भी क्वेरी आती है कि मैम प्रेग्नेंट होने के चांसेस कब कब नहीं होते हैं, तो देखिए ऐसा कोई भी टाइम नहीं होता है जब अनप्रोटेक्टिव रिलेशन रखा जाए पूरे आपके पीरियड साइकिल के दिनों में कि आप प्रेग्नेंट नहीं हो पाए, लेकिन कुछ दिन ऐसे होते हैं जिसमें कि प्रेगनेंसी नहीं रुकती है। तो ये जानना भी उन महिलाओं के लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है जो जल्द से जल्द माँ बनना चाहती हैं, प्रेग्नेंट होना चाहती हैं। तो ऐसा कुछ दिन होता है आपके पीरियड साइकिल में, वो कौन सा दिन होता है? तो वो होता है दोस्तों जब आपके पीरियड आने का डेट होता है उसके 1 वीक पहले से आपको प्रेग्नेंट होने के चांसेस काफ़ी कम हो जाते हैं। तो इस समय अगर आप रिलेशन में रहते भी हो तो आप प्रेग्नेंट नहीं हो पाते हो और पीरियड जब आपकी स्टार्ट हो रहती है उस समय भी प्रेग्नेंट होने के चांसेस बहुत कम रहते हैं, लेकिन बिल्कुल नहीं रहते हैं ऐसा नहीं होता है, किन किन्हीं महिलाओं में प्रेगनेंसी रुक जाती है। अब मैं आपको ये बताती हूँ कि कुछ कंडीशन ऐसे होते हैं जिसमें पीरियड के तुरंत बाद रिलेशन में रहने से प्रेगनेंसी रुक जाती है। ये वो महिलाएँ होती हैं जिनका पीरियड साइकिल बहुत कम होता है, 20 दिनों का होता है या 22 दिनों का होता है, तो ऐसी महिलाओं में ovulation जो है उसका टाइम बहुत कम हो जाता है। तो जैसे ही पीरियड ख़त्म होती है, पीरियड समाप्त होती है, वैसे ही इनके ovulation भी फटाफट से हो जाते हैं और फिर उसी समय प्रेगनेंसी conceive होती है। तो कहने का मतलब ये है इस वीडियो में कि अगर आपकी पीरियड का साइकिल शॉर्ट है तो आपको रिलेशन बनाना चाहिए पीरियड जैसे ही आपकी एंड होती है उसी के फोर या फाइव डेज़ बाद। और अगर आपकी अट्ठाईस दिन की या तीस दिन के पीरियड साइकिल है तो फिर आप बारह दिन या चौदह दिन संभावित पीरियड आने के टाइम से घटा लीजिए। तो ये आपका ovulation डे होगा, निकल जाएगा और आप ये ईजिली समझ पाओगे कि कब आपको अनप्रोटेक्टेड रिलेशन में रहना है ताकि आप जल्द से जल्द pregnancy conceive करके प्रेग्नेंट हो जाओ। इसमें फ्रेंड्स कुछ चीज़ें और ध्यान में रखना है। जब आप बहुत टाइम से ट्राई कर रहे हैं pregnancy के लिए तो आपको leg up the wall position काफ़ी ज़्यादा बेस्ट होता है। जब भी आप रिलेशन में रहें इस समय leg up the wall position relation बनाने के तुरंत बाद आपको ट्राई करना है या कमर के पास आपको पीलो वगैरह लेके रखना है। ये काफ़ी ज़्यादा बेस्ट तरीका होता है जल्द से जल्द pregnancy conceive करने का। लगभग 25 मिनट्स आपको लेटे रहना है ताकि जो भी सीमन है वो अंदर आपके बर्थ कैनाल तक आराम से पहुंच जाए और एग तक जो है पहुंचने में कोई परेशानी ना आए। तो ये सारी चीज़ें ध्यान में रखना पड़ेगा आपको और 25 मिनट के बाद आपको वॉशरूम जाके अच्छे से धो लेना है। तो ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। आपको स्ट्रेस बिल्कुल भी नहीं लेना है, आपकी लाइफ स्टाइल बहुत नॉर्मल रखनी है आपको और बिल्कुल हेल्दी खाना खाना है और डेली एक्सरसाइज भी करना है। ये सारी चीज़ें आपको जल्द से जल्द प्रेग्नेंट बनाने के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। तो आज के इस वीडियो में हमने जाना कि पीरियड के तुरंत बाद प्रेग्नेंट होने के चांसेस कब ज़्यादा होते हैं और कब कम होते हैं। I really hope कि ये वीडियो आपके लिए बहुत इंफॉर्मेटिव होगी, इसे अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करिएगा और वीडियो आपको पसंद आई है तो लाइक भी करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को ऑन कर दीजिएगा। आज के लिए फिलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए दोस्तों, टेक केयर, नमस्कार।